Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ और स्टेप बाय स्टेप शेयर करने जा रही हूँ ये शहनाज हुसैन का professional power pigmentation control facial. तो ये एक सेवन स्टेप फेशियल है। मैं फर्स्ट टाइम शहनाज हुसैन का प्रोडक्ट यूज कर रही हूँ और जो ये फेशियल है सेवन स्टेप फेशियल है, इसका यहाँ पे M R P three seventy five mention की है, बट मैंने टू फिफ्टी रुपीज में इनकी जो वेबसाइट है W W dot Shahnaz dot in वहां से किया है टू फिफ्टी रुपीज में जस्ट ये फेशियल परचेज। तो चलिए आज करते हैं ये फेशियल, देखते हैं किस तरह से मिलता है इसका रिजल्ट। तो ये ओवरऑल पैकेजिंग है, डिफरेंट डिफरेंट सैशे में आपको ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेप मिलेंगे जिसका आपने करना है स्टेप बाय स्टेप यूज। तो अगर आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट, ब्लेमिशेस जैसी प्रॉब्लम है तो अच्छा ऑप्शन है, आप पिगमेंटेशन के लिए ये शहनाज हुसैन का सेवन स्टेप फेशियल किट का कर सकते हो यूज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये फेशियल और देखते हैं कैसा है इसका रिजल्ट। सो, इस फेशियल का फर्स्ट स्टेप है बायो हाइड्रेटिंग क्लिनजर, यानी कि हम अपने फर्स्ट स्टेप में हमेशा फेस को करते हैं क्लीन, बट इन्होंने फर्स्ट स्टेप में फेस को क्लीन करने के लिए यूज किया है ये बाम। तो ये एक बाम क्लिनजर है जो आपकी स्किन को डीपली पहले करेगा क्लीन। तो आप देख सकते हो इस तरह से ये ग्रीन सी बाम है। इस बाम को आपने अपने पूरे फेस पे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेना है। Then spread करने के बाद हल्की सी आप मसाज करें ताकि जितना भी डर्ट है वो रिमूव कर दे ये बाम। तो एक, एक तरह से ये क्लिनजर है जो आपकी स्किन को फर्स्ट स्टेप में अच्छे से क्लीन करेगा। इसमें उन्होंने यूज किया है कैरेट सीड एक्सट्रैक्ट का यूज किया है, लेमन पील ऑयल का यूज किया है, सीड ऑयल का यूज किया है इसमें उन्होंने। तो डिफरेंट डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स का उन्होंने यूज किया है, पैराफिन का यूज किया है, पेट्रोलेटियम का यूज किया है। तो जो ये बाम है इसकी फ्रेगनेंस मुझे वैसी लग रही थी जैसे हम अक्सर कोल्ड कफ में बाम का यूज करते हैं ना, वैसी ही फ्रेगनेंस लग रही थी। तो इस तरह से पहले आप मसाज कर लें। Then मैंने वाइप ले लिया था, वेट वाइप की हेल्प के साथ आपने फर्स्ट स्टेप में इस बाम का यूज करना है और आपका फेस हो जाएगा हंड्रेड परसेंट डर्ट फ्री। तो इसी के साथ हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया कंप्लीट इस फेशियल। सो सेकेंड स्टेप में हम करेंगे फेस की स्क्रबिंग। तो आपने ये एक्सफोलिएटिंग स्क्रब, स्क्रब का करना है यूज। तो क्रीम बेस है ये स्क्रब, काफी अच्छा स्क्रब लगा मुझे। और जो इसमें बीड्स हैं अच्छे से आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं और जो आपकी स्किन पे ब्लैक हेड व्हाइट हेड है उसको ये करते हैं रिमूव। तो टू मिनट्स तक आपने करनी है स्क्रबिंग, टू मिनट्स से ज्यादा ना करें, हल्के हाथों से स्क्रबिंग करें सर्कुलर मोशन में। और जो ये वीडियो है ये थोड़ा सा फास्ट मोड, मोड में चल रहा है तो इसलिए आपको स्पीड काफी ज्यादा लग रही है, बट आपने हल्के हाथों से ही हमेशा करनी है अपने फेस की स्क्रबिंग। तो सेकेंड स्टेप में स्क्रबिंग करने के बाद आप वेट स्पंज की हेल्प के साथ फेस कर लें क्लीन। तो इसी के साथ हमारा सेकेंड स्टेप हो गया कंप्लीट। थर्ड स्टेप में हमने यूज करना है इस फेस फेशियल के वेज पील का। तो आप देख सकते हो जो ये वेज पील है एक पाउडर है, जैसे राइस पाउडर होता है वैसे ही लग रहा था मुझे ये वेज पील। इस पाउडर में भी उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स का यूज किया है। इसमें उन्होंने राइस पाउडर का यूज किया है, इसमें उन्होंने आ, स्वीट आलमंड का यूज किया है, नीम लीफ का यूज किया है, डिफरेंट डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स का उन्होंने किया है यूज। तो इस पाउडर को आपने मिल्क में मिक्स कर लेना है और एक अच्छी कंसिस्टेंसी में पेस्ट को रेडी कर लें। ज्यादा ना रनी होनी चाहिए और ना ही ज्यादा थिक होनी चाहिए ये पेस्ट। तो पेस्ट को पहले आप अच्छी तरह से फेस पे स्प्रेड कर लें, देन आपने दो मिनट तक करने हैं अच्छे से मसाज। ये हार्श था पाउडर, तो इसीलिए आपने हल्के हाथों से मसाज करनी है। दो मिनट तक सर्कुलर मोशन में अच्छी तरह से मसाज करें। देन मसाज करने के बाद फेस को बाद में आप अच्छे से क्लीन कर लें, नॉर्मल वाटर की हेल्प के साथ कर लें वॉश। तो जब मैं इसके साथ अपने फेस की मसाज कर रही थी और बाद में मुझे मैंने देखा कि स्किन थोड़ी सी मेरी रेड हो गई थी। तो आप देख सकते हो ये चीक एरिया पे साइड पे मेरी स्किन आपको रेड दिखाई दे रही होगी। तो थोड़ा सा हार्श है, तो आप आराम से हल्के हाथों से ही इसका यूज करें। इसको यूज करने के बाद स्किन ब्राइटर दिखना हो गई थी स्टार्ट। तो ये आपकी स्किन को देगा ब्राइटर इफेक्ट ये वेज पील। तो इसी के साथ हमारा थर्ड स्टेप हो गया कंप्लीट। सो फोर्थ स्टेप में हमने यूज करना है ये नरिशिंग क्रीम का। तो ये एक थिक क्रीम है, इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी थी। इस क्रीम की मुझे बहुत अच्छी लगी इस क्रीम की फ्रेगनेंस। तो इस क्रीम के साथ आपने अपने फेस की करनी है अच्छे से मसाज, नेक की भी करनी है मसाज। तो 15 मिनट्स तक आपने फेस की मसाज करनी है, सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है। पहले आप क्लॉकवाइज मसाज कर लें, फिर एंटी क्लॉकवाइज मसाज कर लें, फिर आप इस तरह से अपवर्ड डायरेक्शन में कर लें मसाज। तो जब भी आपने मसाज करनी है अपने फेस की तो हमेशा दो स्टेप फॉलो करने हैं, एक अपवर्ड डायरेक्शन में हमेशा मसाज करनी है और एक सर्कुलर मोशन में करनी है मसाज। जब आप 15 मिनट्स तक इस तरह से मसाज करोगे, जो ये क्रीम है कंप्लीटली आपकी स्किन के अंदर हो जाएगी एब्जॉर्ब। तो आप देख रहे हो कि पूरी क्रीम मेरी स्किन के अंदर हो गई एब्जॉर्ब। और बाद में आपने कोई फेस वॉश नहीं करना, ना ही कोई वेट स्पंज का यूज करना है। इस स्टेप के बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें आपने यूज करना है ये प्रोफेशनल पावर स्किन टॉनिक का। तो ये आप देख सकते हो इस तरह से टॉनिक है, रेड कलर का ये टॉनिक है। तो इस टॉनिक को आपने अपने फेस पे अच्छे से करना है अप्लाई, ताकि आपकी स्किन के अंदर ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो बहुत अच्छी है इसकी भी फ्रेगनेंस। तो एक वाटर बेस ये है टॉनिक, जिसमें उन्होंने रोज वाटर का यूज किया है और फ्रूट एक्सट्रैक्ट का यूज किया है। तो इसी के साथ हमारा जो फिफ्थ स्टेप है हो गया कंप्लीट इस फेशियल का। तो टॉनिक को आपने डायरेक्ट अपने फेस पे कर लेना है अप्लाई। सो सिक्स स्टेप में आपने यूज करना है ये एंटी पिगमेंटेशन जेल का। तो ये एक ट्रांसपेरेंट इस तरह से जेल है जिसको आपने अपने फेस पे कर देना है अप्लाई और अप्लाई करके छोड़ देना है इस जेल को। देन जेल आपने जब अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेनी है, अच्छे से मसाज कर लें इस जेल की हेल्प के साथ, और इसी के साथ हमारा सिक्स स्टेप हो गया कंप्लीट।
सो लास्ट स्टेप है सेवेंथ स्टेप इस फेशियल का। तो इसमें आपने यूज करना है इस कवरिंग क्रीम का। तो ये एक पैक आप कह सकते हो, ये एक फेस पैक है जिसको आपने लास्ट स्टेप में करना है, अप्लाई करना है। और इस फेस पैक को मैंने 15 मिनट्स तक अप्लाई करके रखा था अपने फेस पे। 15 मिनट्स अप्लाई करने के बाद मैंने बाद में फेस को वेट स्पंज की हेल्प के साथ कर लिया था क्लीन। तो इसी के साथ हमारा जो ये फेशियल है सेवन स्टेप का हो गया कंप्लीट। तो जो ये फेशियल है आपकी स्किन को 100% क्लीन करता है, स्किन ब्राइटर भी दिखती है, बट मुझे ग्लो तो कोई नजर नहीं आया, बस मुझे स्किन आगे से ब्राइटर दिख रही थी। तो ये था ओवरऑल इस फेशियल का रिव्यू। स्टेप बाय स्टेप आप इस फेशियल को कर सकते हो अपने घर पे भी। सो लास्ट में अगर यूज करने की रिगार्डिंग बात करें कि यानी कि एक किट की हेल्प के साथ हम कितनी बार अपने फेशियल कर सकते हैं, तो जो ये किट है इस एक किट की हेल्प के साथ आप अपना इजीली दो बार फेशियल कर सकते हो। तो यानी कि अच्छा ऑप्शन है, अफोर्डेबल ऑप्शन है, 250 रुपीज के अंदर आप दो बार अपना फेशियल कर सकते हो। तो जिन लोगों को स्किन पे टैनिंग की प्रॉब्लम है, स्किन काफी ज्यादा डल दिख रही है, ब्लैमिशेस या डार्क स्पॉट जैसी प्रॉब्लम है, स्किन को ब्राइटर बनाना चाहते हो, तो आप ये पिगमेंटेशन कंट्रोल फेशियल इसमें जरूर करें परचेज। तो ये था मेरा आज का overall video and I hope guys you like this video. Then please guys do not forget to like, share and subscribe and thank you so much for watching. Bye bye.